आज मैं बनाने जा रही हूँ आलू और कटहल का सब्ज़ी। तो ये जितना देखने में फ्रेंड्स अच्छा लग रहा है, खाने में भी उतना ही ये स्वादिष्ट है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम पर भी आप फॉलो कर सकते हैं। इसके लिए मैंने लिंक को वीडियो में डाल रखा है, वहाँ से सीधे आप फेसबुक, इंस्टाग्राम पर जाकर मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो
Hello friends, easy to cook food में आप सभी का स्वागत है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए मैं रेसिपी को शुरू करती हूँ।
यहाँ पर मैंने लिया है 500 ग्राम कटहल। तो कटहल को काटने से पहले मैं हाथ पर तेल लगा लूँगी। अगर आप नहीं जानते कि कटहल के काटने से पहले हाथ पर क्यों तेल लगाया जाता है तो आज मैं बताती हूँ आपको। अगर आप तेल नहीं लगाइएगा तो इसका जो दूध निकलता है वो हाथ में चिपक जाएगा और वो जल्दी निकलता भी नहीं है। तो ये देखिए, पहले मैं डंठल को निकाल लेती हूँ, उसके बाद मैं बीच से इसको काट लेती हूँ। तो ये देखिए, तो इसका छिलका मैं निकाल लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने छिलका इसे निकाल लिया है और इसे मैंने अच्छे से धो लिया है। तो इसे मैं धोने के बाद इसे कुकर में मैं डाल दूँगी उबलने के लिए, क्योंकि अगर ऐसी आप अगर सब्ज़ी इसे बनाइएगा तो वो कच्चा ही रह जाता है। तो इसे उबालना बहुत ज़रूरी होता है। तो यहाँ पे मैंने कुकर में डाल दिया है और इसमें थोड़ा सा मैंने पानी डाला है। तो मैं ढक्कन को लगा लेती हूँ और इसे तीन से चार सीटी आने तक इसे पकने देती हूँ। तो यहाँ पर गैस को मैंने मीडियम ही रखा है। तब तक इसका मसाला रेडी कर लेती हूँ। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख दिया है और इसमें मैंने दो चम्मच तेल डाला है और इसमें मैं डालूँगी खड़ा गरम मसाला। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने खड़ा गरम मसाला लिया और एक मैंने तेज़ पत्ता लिया है, इसे मैं डाल देती हूँ। तो यहाँ पर मैंने इसे डाल दिया है। तो मैं इसमें डालूँगी, मैं अब डालूँगी हरा मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा। तो इसे मैं दो भागों में काट लिया है। तो मैं इसमें थोड़ा सा लहसुन डाल रही हूँ। अब मैं बारीक कटा हुआ इसमें प्याज डाल दे रही हूँ। एक प्याज को मैंने बारीक टुकड़ों में काट लिया है और इसे मैं मिला लेती हूँ। तो यहाँ पर एक से दो मिनट मैंने इसे मिला लिया है। तो इसमें मैं डालूँगी बारीक कटा हुआ टमाटर को। तो दो मैंने यहाँ पर टमाटर को बारीक टुकड़ों में काट के डाला है। छोटे छोटे साइज़ के था तो इसलिए मैंने दो डाला है। अगर आप बड़े साइज़ को डाल रहे हैं तो इसमें एक ही डालें। तो यहाँ पर मैंने इसे अच्छे से मिला लिया है और इसे ढक्कन से मैं ढक देती हूँ। थोड़ा सा टमाटर है जो हल्का सॉफ्ट हो जाएगा।
तो ये देखिए, टमाटर हल्का सॉफ्ट हो गया है। तो मैं इसे मिला लेती हूँ। तो हमारा मसाला है जो रेडी हो गया है तो इसे मैं डायरेक्ट मिक्सी जार में निकाल लेती हूँ। इसे ठंडा होने के बाद मैं पीस लूँगी। तो यहाँ ठंडा हो गया है तो मैंने यहाँ पर इसे पीस लिया है, ये देखिए। और यहाँ पर हमारा कटहल है जो चार से पाँच सीटी लग गया है तो मैं गैस को बंद कर दिया है और ठंडा होने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए ढक्कन है जो ठंडा हो गया था तो मैंने यहाँ पर इसे खोल लिया है। तो यहाँ पर मैंने इसे प्लेट में निकाल लिया है और कटहल को मैं छोटे छोटे भागों में काट लेती हूँ। तो साइज़ आप अपने अनुसार छोटा या बड़ा जैसे आपको पसंद है वैसे आप कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने बॉयल आलू लिया, उसका छिलका मैं निकाल लेती हूँ और इसे भी मैं पीसेस में काट लूँगी। तो ये देखिए यहाँ पर भी मैंने इसे पीसेस में काट लिया है। तो मैंने ज़्यादा बड़ा पीसेस में नहीं रखा है, मीडियम साइज़ के मैंने पीसेस में इसे काटा है और इसी तरह से सारे आलू को मैं काट लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने आलू को काट लिया है। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख दिया है और इसमें मैं सरसों का तेल डाल रही हूँ दो चम्मच। तो इसमें मैं कटहल को डाल देती हूँ। कटहल को तीन से चार मिनट मिलाते हुए मैं भून लेती हूँ। इससे इसका टेस्ट है जो बहुत ही अच्छा आता है। जैसे हलवाई वगैरह बनाते हैं ना, या तो आप मार्केट में खाते हैं, बिल्कुल आपको उसी तरह टेस्ट आएगा। तो इसे इसी तरह से मिलाते हुए मैं भून लेती हूँ। तो यहाँ पर देखिए हमारा कटहल है जो बिल्कुल ही रेडी हो गया है, अच्छे से भुंजा गया है तो मैं इसे निकाल लेती हूँ। तो आलू को मैं नहीं भूंजूँगी क्योंकि वो ऑलरेडी ही बॉयल आलू है। तो यहाँ पर मैंने सेम कढ़ाई लिया, उसमें मैंने तेल डाला है और इसमें मैंने पचफोरन डाला है। और जो मैंने मसाला रेडी किया पीसकर वो मैंने डाल दिया है और इसे एक से दो मिनट इसे मिलाते हुए मैं भून लेती हूँ। तो यहाँ पर मैं एक से दो मिनट हो गया था तो मैंने इसमें सूखा मसाला ऐड किया है। तो इसमें एक चम्मच मैंने हल्दी पाउडर डाला है और एक चम्मच मैंने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाला है और एक चम्मच मैंने इसमें धनिया पाउडर डाला है और सभी मिलाते हुए दो से तीन मिनट भून लेती हूँ। तो यहाँ पर दो से तीन मिनट हो गया है, मसाला भी हमारा अच्छे से भूंजा गया है, ये देखिए। तो इसमें मैं कटहल आलू को डाल देती हूँ। ऐसे भी से इसे भी मैं दो से तीन मिनट मिलाते हुए भूंज लेती हूँ। मसालों के साथ सब्ज़ी भी थोड़ा अच्छे से भुंजा जाएगा।
इसमें थोड़ा स्वाद बहुत ही।
यहाँ पर मैंने डाला है स्वाद अनुसार नमक और नमक डाल के मैं इसे अच्छे से मिला लेती हूँ। तब ये रेडी हो गया है तो मैं इसमें पानी डाल लेती हूँ। तो जिस मैंने मिक्सी जार में मसाला रेडी किया था, उसी में मैंने पानी डाल दिया है और इसे मैं अच्छे से मिला मिला लेती हूँ। ऐसे पाँच मिनट के लिए मैं ढक्कन से ढक देती हूँ। तो यहाँ पर मैंने ढक्कन से इसे ढक दिया है और यहाँ पर पाँच मिनट हो गया है। तो ये देखिए, सब्ज़ी में अच्छे से उबाल आने लगा है। तो हमारा कटहल आलू का जो सब्ज़ी है रेडी हो गया है। तो एक बार मैं इसे मिला लेती हूँ और फिर मैं गैस को बंद कर दूँगी। तो मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। ये देखिए तो जितना ये देखने में फ्रेंड्स अच्छा लग रहा है, खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो यहाँ पर मैंने ग्रेवी है जो थोड़ा गाढ़ा ही रखा है, क्योंकि रोटी पराठा में ये इसी तरह मैं ग्रेवी रखती हूँ। अगर आप चावल के साथ खाइएगा तो आप इस तरह से इसे पतला करके ग्रेवी को रख सकते हैं। तो सेम मैंने कटहल का सब्ज़ी बनाया है। ये थोड़ा पतला मैंने यहाँ ग्रेवी रखा क्योंकि मुझे चावल के साथ खाना पसंद है तो मैंने यहाँ पर इसे पतला रखा ग्रेवी। मेरे तरीके से एक बार कटहल आलू का इस तरह से सब्ज़ी बनाकर देखिए, आपको भी बहुत पसंद आएगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। फिर मैं मिलूँगी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।